प्रदानमंत्री नरिद मोदी 14 नौवंबर को दो दिवसी ए दोरे पर चारकन आएंगे 14 नौवंबर को रात आठ बजी प्रदानमंत्री बिर्शा मुंडा एरपोर्ट राजी पहुचेंगे एरपोर्ट से लेकर राजबौन तक वे रोडसो करेंगे हिस्तोरान बिर्शा मुंडा चौक पर भगवान बिर्शा मुंडा की प्रतिमा पर माले आरपन भी करेंगे राजभवन में प्रधान मंतरी रात्री विश्राम करेंगे पंदरा नौमर को जारकन स्थापना दिवस पर प्रधान मंतरी बगवान बिर्शा मुंडा की जन मस्तली उली हात हूँ जाएंगे जन जातिय गौरों दिवस पर वह बगवान बिर्शा मुंडा को नमन करेंगे और उनके वनसोजों से मिलेंगे इसके बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी खूटी के बिर्शा मुंडा स्टेडियम में एक जन सभा को भी संभोधित करेंगे आपको बता दें कि प्रधान मंतरी के इस साक्मन को लेकर बीजेपी कार करताओं में गजब का उत्सा है इसके अलावे जो सेकृर्टी प्रोटोकॉल्स है और जो एसोपी है एस्पी जी के उसके एंगल से डिसकुसंस हो रहा है मिटिंग हो रही है और जो भी होगा वो परियाप सर्चा की जाएगा यहां से राजभों तक जाने के दौरान जो उची बिल्निंग्स होगी प्रधार मंतरी के जारखन दोरे का सत्ताधारी दल जेमेम ने स्वागत किया है जेमेम प्रभक्ता मनोज पांडे ने कहा है कि बिल्सा की धर्ती पर प्रधार मंतरी का हिरदेश्य स्वागत है अगवानी में पुरदेश के प्रधान मंत्री है और मुझे लगता है कोई कोर कसर जारकन की सरकार उनके आवभगत में आगवानी में नहीं छोड़ेगी लेकिन प्रधान मंत्री महोदे आ रहे हैं बहुत सारी उम्मीदे हैं जो जारकन की धर्ती पर बिर्शामुंडा भगवान बिर्शामुंडा की धर्ती सिद्धू कानू की धर्ती शिबू सورिन की धर्ती पर आकर कम से कम जारकन्डी जन्मानस खास करके आतिवासी समुनदाई जो सरना धर्मकोड की मांगा करता है कईग सदियों से मांग होती आ रही हैं उस मांग को अबिलम पूरा करें। ऐसा हम लोगों का मानना है और जो पिछणों के आरक्षन की बात है विधेयक पास करके राज़ की सरकार ने भेज़ा है के अंदर के पास उस विशे को भी लंबित रखा गया है उस विशे पर को भी स्विकृति मिले साथ ही जो एक लाक अरतीस हजार करोड रुपे बकाये हैं जार्खन की धर्ती पर आकर तो जार्खन के विकास के दिए